आज हम बनाएंगे कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी, चटपटा, क्रिस्पी और मज़ेदार स्नैक्स। एक बार बनाइए, महीनों तक खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिए हैं दो बड़े साइज़ के कच्चे आलू। तो सबसे पहले तो इन कच्चे आलूओं को हम बढ़िया से छील लेते हैं। अब इन आलूओं को हम एक ग्रेटर की हेल्प से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो दोनों ही आलू हमें ग्रेट यानी कि कद्दूकस कर लेने हैं। अब ये आलू के लच्छे बन करके तैयार हैं। अब हमने एक बोल में ले लिया है पानी और फटाफट से बिना समय गंवाए हुए हम इन आलूओं के लच्छों को पानी में डालेंगे और अच्छे से हम इसको दो तीन बार धोएंगे। तो यहाँ पर आलूओं को कद्दूकस करने के दो कारण थे। सबसे पहला जो कारण है वो तो ये है कि हमें आलूओं से स्टार्च ख़त्म करना है। आलू से स्टार्च तभी ख़त्म होगा कच्चे आलू से जब हम इसको बहुत बारीक बारीक कट करेंगे, लेकिन इतना बारीक पॉसिबल नहीं था तो मैंने इसको कद्दूकस कर लिया। और आप देख सकते हो ये जो क्लाउडी पानी है ना, साइड्स में आपको थोड़ा सा झाग दिख रहा है, ये स्टार्च है। तो इस पानी को फेंक देंगे और दो तीन बार हम अच्छे से और इसे धो लेंगे। तो हमने आलूओं को खूब अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इनका जो स्टार्च है ये पूरी तरह से ख़त्म हो गया है। स्टार्च की वजह से जो हम स्नैक्स बनाएंगे ना वो सॉफ्ट बनता है, इसलिए स्टार्च को निकालना ज़रूरी था ताकि ये काफ़ी क्रिस्पी बने। अब हमने यहाँ पर ले लिया है एक मिक्सी का जार और इन आलूओं को हम मिक्सी के जार में डाल करके बढ़िया से पीसेंगे। अब आप सोच रहे होंगे रक्षा जब आलूओं को पीसना ही था तो उनको कद्दूकस करने की क्या ज़रूरत थी, हम मोटा मोटा सा काट लेते। जी हाँ फ्रेंड्स, आप मोटा मोटा काट लेते तो एक तो स्टार्च ख़त्म नहीं होता आलूओं का, ऊपर से आपको आलूओं को पीसते टाइम ना ढेर सारा पानी मिलाना पड़ जाता, क्योंकि इस तरीके से आलू इतने आसानी से ना पीसते। इसलिए आलूओं को यहाँ पर आपको कद्दूकस ही करना है ताकि बिना पानी मिलाए हम इसको अच्छे से पीस सकें। तो चलिए आलूओं को पीस लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने आलूओं को पीस लिया है और देखिए मैंने भी बूंद पानी का इस्तेमाल नहीं किया। अगर हम इसमें पानी डालते तो सोचिए कितना पतला हो जाता। तो इस तरीके का ये पिस चुका है क्योंकि आलू में रस होता है जो कि पीसते टाइम रिलीज़ हो जाता है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। अब मैंने ले लिया है एक मिक्सिंग बोल, इसके ऊपर रखेंगे हम एक छन्नी और ये मैंने लिया है एक कप बेसन। ठीक है, हमें ज़रूरत पड़ी तो बाद में हम और बेसन का इस्तेमाल करेंगे। लगभग हमें यहाँ पर डेढ़ कप के करीब बेसन मान लीजिए कि लगेगा। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर कलर के लिए और आधा चम्मच ही हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो इसको हम छानते समय ही डाल देंगे ताकि अच्छे से मिर्च और हल्दी बेसन में मिक्स हो जाए। और साथ ही में हम स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं, आप चाहे तो नमक बाद में भी डाल सकते हो। तो अब हम इसको अच्छे से छान लेते हैं। तो बेसन में थोड़ी बहुत गुठलियाँ सी दिख रही है ना मॉइस्चर की वजह से, तो ये सब ख़त्म हो जाएंगी। तो लीजिए हमने बेसन को खूब अच्छे से छान लिया है और ये जो ऊपर थोड़ा सा पार्ट है इसको हम अलग कर देते हैं।
अब हम इसमें फ्लेवर के लिए कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये मैंने ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, ठीक है। तो ये मैं मार्केट वाले पेस्ट का यूज कर रही हूँ, आप घर पर एकदम बारीक पीस के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कम से कम चार कलियाँ लहसुन की लीजिएगा, एक टुकड़ा अदरक लीजिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर जाता है अदरक लहसुन का। और थोड़ा सा ही लगभग आधा चम्मच के करीब मैंने ले लिया है अजवाइन। तो अजवाइन को हम क्रश करके डाल देंगे। अजवाइन का फ्लेवर पसंद ना हो तो आप यहाँ पर जीरा भी यूज कर सकते हो। और साथ ही में मैंने एक चम्मच के करीब ले लिया है यहाँ पर सफ़ेद तिल, यानी कि तिली। तो तिली का फ्लेवर बहुत अच्छा जाएगा, तो हम तिली भी डाल देते हैं। अब मोइन के लिए इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच तेल। इससे हमारा जो स्नैक्स बनेगा ना, थोड़ी सा खस्ता टाइप का बनेगा, मतलब एकदम कड़क नहीं लगेगा कि आप इसको खाएंगे तो कड़ा कड़ा सा लगेगा, ऐसा नहीं लगेगा। और अच्छे से हम सभी चीज़ों को कर देते हैं मिक्स। अब हमने जो आलू पीस के रखा हुआ था ना, हम आलू डाल देंगे और बस एक स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले हमें स्पून की हेल्प से ही मिक्स करना है ताकि हमें एक अंदाज़ा लग जाए कि हमें इसमें और भी बेसन की ज़रूरत है। तो लगभग मुझे इसमें अभी आधा कप के करीब बेसन और लगेगा, इसलिए मैंने बोला था कि कुछ बेसन आपको बचा लेना है, बाद में इस्तेमाल करना है। तो चलिए इसमें हम आधा कप के करीब बेसन और ऐड कर देते हैं और अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि हमें इसका एकदम सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है। तो लीजिए हमने इसका एक डो टाइप का या एक गाढ़ा सा कह लीजिए बना करके पेस्ट तैयार कर लिया है। तो अभी ये काफ़ी चिपक रहा है हाथों में, क्यों? क्योंकि ये बेसन है तभी चिपकेगा ही। तो इसके लिए हम एक ट्रिक करेंगे जिससे ये बहुत आसानी से बाद में हैंडल हम इसको कर पाएंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक स्पून की मदद से हम हाथों से सारा बेसन छुड़ा लेते हैं और इसके बाद हम ऐसे ही इसको छोड़ देंगे और इसको हम ढक करके पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। तो इससे ये थोड़ी देर में बहुत अच्छे से हैंडल हो जाएगा। पाँच मिनट बाद हम लिड को अलग करेंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल, बिल्कुल आठ दस बूंद के करीब जरा सा, और इतना ही तेल हम अपने हथेलियों में लगा लेंगे। अब ये जो बेसन है ना, इसको हम बहुत अच्छे से हैंडल कर पाएंगे और एकदम सिमट जाएगा और चिपकेगा भी नहीं। तो ये बहुत बढ़िया ट्रिक होती है। उस टाइम ज़्यादा छिड़खानी मत करिए, उसको रेस्ट के लिए छोड़ दीजिए दो चार मिनट के लिए, फिर हाथों में तेल लगा करके इसको समेट लीजिए। तो आप देख सकते हो कि बेसन का एकदम सॉफ्ट सा डो बन के तैयार हो गया है और अब ये हाथों में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। एकदम नरम बनाना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से इतना नरम होना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। अब ये मैंने ले ली है नमकीन सेव बनाने वाली मशीन। तो ये ऑनलाइन बहुत ही सस्ती मिल जाती है, करीब दो ढाई सौ रुपये की मिल जाती है और इसमें ढेर सारी आपको डिज़ाइन की छन्नियाँ भी मिल जाती हैं। तो इसको हम खोल लेते हैं और खोलने के बाद हम इसके अंदर तेल लगा देंगे, ठीक है। तेल आपको सभी जगह अप्लाई करना है अंदर वाले पोर्शन में, ताकि बेसन बिल्कुल भी अंदर चिपके ना और बाद में बहुत आसानी से क्लीनिंग में भी दिक्कत ना हो। और ये जो पार्ट है इसको भी हम थोड़ा सा ग्रीस कर देते हैं ऑयल से।
अब इसमें एक स्टार वाली छन्नी आती है, ठीक है, इस तरीके से स्टार बना रहता है, तो इस छन्नी को हम लगाएंगे और इसको अच्छे से फिट कर देंगे। तो हमने इसको अच्छे से कस दिया है। अब ये जो बेसन का डो था ना, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट था, इस डो को हम थोड़ा लेंगे और इसको हल्का सा रोल करेंगे, थोड़ा सा हम इसको पतला कर लेंगे ताकि ये मशीन के अंदर बहुत आसानी से चला जाए, इस तरीके से। ये देखिए, ठीक है। तो अभी और भी जगह है तो हम थोड़ा सा और रोल बना लेते हैं और इसको अच्छे से पूरा भर लेते हैं। और ऊपर वाला जो ढक्कन वाला पोर्शन है ना, इसको हम अच्छे से कस देंगे। तो हमारी मशीन तैयार है स्नैक्स बनाने के लिए। अब ये मैंने ले लिया है एक चॉपिंग बोर्ड और इसके ऊपर हम एक फॉयल पेपर अच्छे से कवर कर देते हैं। फॉयल पेपर ना हो तो आप क्या कर सकते हो, बटर पेपर यहाँ पर लगा सकते हो। बटर पेपर भी ना हो तो आपको स्टील की थाली या ट्रे कुछ भी ले लीजिए, उसमें हल्का सा तेल से ग्रीस कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर फॉयल पेपर को अच्छे से इसके ऊपर कवर कर देती हूँ। और अब हम थोड़ा सा ऑयल फॉयल पेपर के ऊपर लगा देंगे, यानी कि ग्रीस कर लेंगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं अपना स्नैक्स। बिल्कुल नए तरीके से हम इसको बनाएंगे, इतना आसान तरीका, आपको बहुत कुछ आइडिया भी इससे मिलेगा। अब बस इस मशीन को हम इस तरह से चलाते जाएंगे, जैसे कैंची चलाते हैं ना, बस उसी तरह से इसको चलाना होता है, बहुत ही आसान होता है। तो इस तरह से हम इसकी एक लंबी लंबी लाइन निकाल लेंगे और जितना बड़ा आपको करना है वहीं से इसको आप तोड़ लीजिए, ठीक है। तोड़ने के बाद इसके किसी भी कॉर्नर से आप इसको फोल्ड करना स्टार्ट कर दीजिए। ये देखिए, इस तरह से फोल्ड करते जाइए गोल गोल, बस धीरे धीरे आप इसको फोल्ड करते जाएंगे तो ये एकदम गोल शेप में बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बन के आएगी। और आखिरी में इसके कॉर्नर को हम इस तरह से उठा करके घुमा करके जोड़ देंगे। ये देखिए, अब इसको आप उठा करके कहीं भी रख सकते हो, बिल्कुल भी चिपकती नहीं है। तो इसको हम साइड में रखते जाते हैं और इसी तरह से हम अपने और भी स्नैक्स बना के तैयार कर लेते हैं। हाँ, अगर आपको यहाँ पर लगता है कि आपको इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा रखना है तो आप ये जो लाइन बना रहे हैं ना मशीन से, इसको थोड़ा सा और लंबा बनाइएगा। तो चलिए मैं अब अगली बार से थोड़े से इसको बड़ा बड़ा बनाऊंगी और देख सकते हो कितना आसान है। मतलब इसको किसी भी कॉर्नर से उठाइए, गोल गोल घुमाते जाइए और आखिरी जो कॉर्नर होगा ना उसको थोड़ा सा आपको ज्वाइंट कर देना है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा ताकि हम इनको जब फ्राई करेंगे ना तो ये जो है निकले ना, अलग अलग ना हो, ठीक है। तो इस तरीके से आखिरी में ज्वाइंट करते जाना है और आप देख सकते हो कितना आसान है इसको बनाना। बस डो आपको सॉफ्ट रखना होगा, वरना आपको इसको बनाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, मेहनत ज़्यादा लगेगी और ये उतने ज़्यादा जो क्रिस्पी होना चाहिए, जो इसमें सॉफ्टनेस होनी चाहिए वो नहीं रहेगी। तो चलिए इसी तरह से हम सभी स्नैक्स को बना के तैयार कर लेते हैं। देखने में ये आपको ऐसे लग रहे हैं जैसे चकली बनाते हैं ना, आप इसको चकली भी बोल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, आलू की चकली बोल सकते हो, बट मैंने इसको एक स्नैक्स के रूप में बनाया है। तो एक बार मशीन में हमने जितना डो भरा था ना, उससे हमारी लगभग आठ स्नैक्स बनके तैयार हो गए हैं। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी जो और हमने बचाया था ना डो, वो अभी रखा हुआ है, तो उसको भी अब हम दोबारा से मशीन के अंदर भरेंगे और फिर से हम ऐसी स्नैक्स बना के तैयार करेंगे।
अब हम और भी इसी तरह से स्नैक्स बना के तैयार कर लेंगे। तो मतलब इसमें ये नहीं है कि आप फ्राई करते समय ही बनाइए, पहले से बना करके आप इकट्ठे रख लीजिए, किसी भी थाली में ग्रीस करके भी रख सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने एक बार में काफ़ी सारे स्नैक्स बना के तैयार कर लिए हैं। अभी इसमें थोड़ी सा और डो है तो उसके भी मैं बाद में बना लूँगी। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तेल मीडियम गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा हाई मत करना, बिल्कुल हमें इनको धीमी आंच पर ही सेकना है, तब हम इनको डालेंगे और जितने एक बार में आसानी से आ जाए उतने स्नैक्स को कढ़ाई में डालना है और बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको हमें अच्छे से सेकना है। और हम इनको तेज़ आंच पर नहीं तलेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना है, वरना ये बाहर से तो सिक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ठीक है, तो बिल्कुल हम मीडियम फ्लेम पर इनको अच्छे से उलटते पलटते हुए बढ़िया से तलेंगे। तो हर थोड़ी थोड़ी देर में इनको उलटते पलटते हुए आपको तलना है और जब तक तलना है जब तक इनका कलर बढ़िया सुनहरा नहीं हो जाता है। थोड़ा सा इनको ज़्यादा ही तलना है आपको, ताकि बिल्कुल भी कच्चे ना रहें, क्योंकि हमने इसको थोड़ा सा मोटा मोटा बनाया ना, इसलिए आपको इसको तलने में थोड़ा सा समय देना है। लगभग आपको आराम से पाँच से सात मिनट का समय एक बैच को तलने में लग जाएगा। तो लीजिए, हमने इनको बढ़िया से सुनहरा तल लिया है, दोनों साइड से ये बहुत ही सुनहरी हो गई हैं। तो अब हम इनको फटाफट से निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, देखने में ये कितनी खूबसूरत लग रही हैं और कितना आसान था इनको बनाना, मतलब कोई झंझट ही नहीं है। फ्री हो करके कहीं पर भी आराम से बैठ के इनको बना लीजिए और जितनी देर में मर्जी हो इनको आप फ्राई कर लीजिए। तो चलिए फटाफट से इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और बस इसी तरह से हम अपने बाकी के बचे हुए स्नैक्स को भी तलेंगे। तो बहुत ही आसान है, देख सकते हो एक बार में जितने आसानी से आए बस उतने ही आपको डालने हैं और इनको उलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से तलना है। मैं इसको एक बार फिर से आपको रिमाइंड इसीलिए करा रही हूँ ताकि आप इसको हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी ना तलें। और आप देख सकते हो सेकंड बैच का भी कलर कितना बढ़िया सुनहरा हो चुका है। तो चलिए इसको भी फटाफट से हम निकाल लेते हैं। तो कलर आप फ्रेंड्स बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए कैसा रखना है आपको, बढ़िया इनको सुनहरा तलना। तो लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारा कच्चे आलू से बना हुआ बहुत ही चटपटा क्रिस्पी मज़ेदार स्नैक्स। खासियत यही है इस स्नैक्स की कि आप आराम से महीने दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। तो जब भी कुछ दोपहर में कुछ हल्का फुल्का या चाय के साथ खाने का मन हो तो इसको निकालिए और एंजॉय करिए। बहुत ही क्रिस्पी है। चलिए अब मैं इसको क्रिस्प दिखाती हूँ।
तो देखा फ्रेंड्स आपने ये कितने क्रिस्पी बने थे। तो मैंने इसको एक कंटेनर में भर करके रख दिया है और मैंने अपनी किचन में ऊपर ही रख लिया है और जब वीडियो शूट करूँगी कभी कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हुआ इसी को निकाल के खा लूँगी। तो इस तरह से आप भी ये कच्चे आलू का स्नैक्स बना के घर पर स्टोर करके रख सकते हैं महीने दो महीने के लिए आराम से। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना तो बिल्कुल बनता है। Thank you.